हाथों को बार-बार साबुन या एलकोहल आधारित सेनिटाइजर से धोई छीक और खासते समय अपना मूह और नाक, टिशू या रुमाल से धकें प्रयोग के बाद टिशू को किसी बंद डब्बे में फेक दें बुखार, खासी, सांस लेने में तकलीफ होने पर डॉक्टर से तुरंद संपर्क करें डॉक्टर से मिलने के दोरान अपना नाक और मूह, मास्क या कपड़े से धकें भीरभाडवाली जगों में जाने से बचें और बुखार, खासी, सांस लेने में तकलीफ होने पर दूसरों के संपर्क में ना आएं ये भी खयाल रखें कि अपनी आँख, नाँख या मुँख को ना चुएं और सारवजनिक स्थानों पर ना थूकें झाल, ये तक खूकेंजनिक स्थानों आएं